ये सभिधान का उलंगन है सभिधान में आर्टिकल 51A में लिखा हुआ कोई अंद विश्वास नहीं फलाया जाएगा कोई राम शाम का नाम लिया नहीं जाएगा साइंस से देश चलेगा और जो है प्राण प्रतिष्टा का एक डोंग है प्राण प्रतिष्टा पत्रों में न करता तो प्राण प्रतिष्टा कैसे हो गई यह सब डोंग है लोगों का आंद विश्वास की तरफ लाया जा रहा है सभिधान का गोर उलंगन है आर्टिकल 51 कहता है कोई भी आंद विश्वास नहीं फलाएगा यह दुरभाग्या है जिस आदमी ने जिस सरकार ने सभिधान की शबद लिए कहा लिए उसकी सरकार कि वह प्रतिकल 51 के काम रही है पुप्लिक में ठ´गी है आसता कूछ नहीं होती आसता हो है जिस बात की समय नहीं आते उसको आसता कहते हैं इन्होंने लोगों को आंद विश्वासी बनाया है लोगों को जूट बोला है कहम पधर में ज तेल नहीं मिलता यह सड़क में जला देते हैं यह भी सविधान का विरोध है यह सबसे आज काला दिन हुआ है बाबरी माज़े को गिरा कर एक वहां नकली मंदर बनाया बाजबा जो है आज जो जितने भी काम कर रही वो गलत कर रही है इसका क्या आपको जबाब देंगे उन्हों बो इंडिया और सबसे जादे और सबसे जादे गृबबी है सबसे जादे आन पड़ता है उसको बीश्व बोल्जगार नी मिलेगा बहां बिखारी की होगी कोई उनिवस्टिट्रि आब बनाएंगे बाहं विधवान होते हैं बहुंद बिखारी नहीं मिलेंगे यहां के इ Serge Hanaguya अपने समझ से भोलते हैं लोगों को नब से डहरं पनाते हैं और लोगों को अन पड़ रखते हैं. यह भी यह से आता है और इसके खिलाफ हम ने सिंगर्ज करना है सिखों को जो है साथ तरह का आदमी है समयदार आदमी है बुद्दी जी भी है हर समाज में है आप यह कहेंगे कि ब्रामन सारे बेब कूफ है rendezём यहीं नाम से कोई आज तक राम नी वुआ कोई क्रिशन हुआ जिसके नाम के आगे पंड़त लिखा था डिसकवरी ऑफ इंडिया में उसने लिखा था जैसारी काल्पने कहानिया हैं और इससे पहले आप नोट कर ले सप्रीम कोट इन सप्रीम कोट ऑफ इंडिया कह रहा है कि सध्राइस आपको सबस्...? पर्धानमंत्री देशका अलंगेन आज उसने घोर न्याये सविधान के साथ किया है बहुत गोर निया सरिदान के 更त्भान के साथ किया है कि नरे वह लिए और सुधान मंत्री लोग हैं और वो आप यह लगा लें कि आप परधान मंत्री क्या काम कर रहा है साइस का सविधान के आर्टिगल 51 में लिखा हुआ है कि कोई भी सरकार आएगी संस्टिफिक वैल्यू बढ़ाएगी जो आंद्विश्वास करेगा पब्लिक के साथ आंद्विश्वास के साथ व आप में आप में आप में पत्रों में नहीं है और कोई एक आदमी बता दो जिसने यह देखा कि इसमें प्राण प्रसिष्टा हो गई और आपकी तरह बात करने लगा आपकी तरह पत्रकार बन गया ऐसा देखा है क्या